अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in the video. हम बात कर रहे हैं मार्केट सेगमेंटेशन की। हमारा ये वाला जो टॉपिक है ये सेगमेंटेशन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि how to choose the right customers to serve. In other words, agenda इस वीडियो का ये है कि हम इसके अंदर मार्केट टारगेटिंग स्ट्रैटेजीज के बारे में बात करेंगे। अ, अगर तो हम बात करें कि मार्केट सेगमेंटेशन थी क्या, तो हमने आपसे ये डेफिनेशन शेयर की थी कि मार्केट सेगमेंटेशन क्या है, dividing the market into smaller segments जहां पर कस्टमर्स की कुछ डिस्टिंक्ट नीड्स हैं, कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, कुछ बिहेवियर्स हैं, और हम उनको सेगमेंट्स में इसलिए डिवाइड करते हैं ताकि हम ज़्यादा फोकस हो सकें कि हमने किस सेगमेंट को सर्व करना है। जब हम मार्केट को सेगमेंट्स में डिवाइड कर लेते हैं, जिसमें हमने आपको मल्टीपल सेगमेंटेशन स्ट्रैटेजीज बताई थी कि आपके पास डेमोग्राफिक्स हैं, आप उसके अकॉर्डिंगली मार्केट को सेगमेंट कर सकते हैं, आपके पास साइकोग्राफिक, uh, you know, uh, attributes हैं जिसके अकॉर्डिंगली आप मार्केट को सेगमेंट कर सकते हैं। लाइकवाइज आपके पास ज्योग्राफी है, आपके पास, uh, बिहेवियर है, आपके पास और भी मल्टीपल ऑप्शंस हो सकती हैं जो अपने जहन में रखते हुए आप मार्केट को मुख्तलिफ सेगमेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं। जब आपने मार्केट को सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया, यानी इन अदर वर्ड्स आपको एग्जैक्टली मालूम है कि मार्केट के अंदर कितनी तरह के, कितने डिस्टिंक्ट कस्टमर्स पाए जाते हैं, तो अगला मरहला आ जाता है टारगेटिंग का। टारगेटिंग का मतलब ये होता है कि जिन सेगमेंट्स को आपने डिवाइड कर लिया है, अब उन सेगमेंट्स में से किसी एक सेगमेंट या मल्टीपल सेगमेंट को आप चूज करेंगे कि जिसमें जाके अपनी प्रोडक्ट, अपनी सर्विस या अपना एक्सपीरियंस बेचेंगे। इन अदर वर्ड्स आपने चूज करना है एक राइट कस्टमर टू सर्व, और ये वो कस्टमर होगा जिसकी नीड्स एंड वांट्स को आप अच्छे तरीके से समझते हैं। So this is called targeting. Targeting के लिए एक बात हमने जो अपने जहन में रखनी है कि टारगेटिंग का मतलब है कि वो सेगमेंट जिसको हमने सर्व करना है अपनी प्रोडक्ट, अपनी सर्विस या अपना एक्सपीरियंस बेच के, तो हम दो चीज़ों का बहुत खास ख्याल रखते हैं। टारगेटिंग होती है बाय इवैल्यूएटिंग द सेगमेंट्स। हमने जितने भी सेगमेंट्स को, चाहे वो डेमोग्राफिक है, चाहे वो साइकोग्राफिक है, चाहे वो ज्योग्राफिक है, जिस तरह भी हमने डिवाइड किया, हमने उसको इवैल्यूएट ज़रूर करना है। और उसकी अट्रैक्टिवनेस को इवैल्यूएट करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस मौजूद होती हैं। बहुत इंटरेस्टिंगली फिलिप कॉटलर ने अपनी किताब प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग में आपको दो यार्ड स्टिक्स दी हैं किसी भी सेगमेंट को इवैल्यूएट करने के लिए। पहली यार्ड स्टिक आपके पास क्या है? सेगमेंट्स अट्रैक्टिवनेस, और दूसरी यार्ड स्टिक है आपके पास फर्म्स ऑब्जेक्टिव एंड रिसोर्सेज। खास तौर पे वो लोग जो अभी अपना बिजनेस आइडिया डेवलप कर रहे हैं या डेवलप कर चुके हैं, प्रोडक्ट उनकी या उनकी जो सर्विसेज हैं वो डिज़ाइन हो चुकी हैं and now they are thinking to enter into the market, उनके लिए ये खास तौर पे बहुत ज़्यादा अहम है और उनके लिए भी जो अपनी मार्केट को, अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं।
अच्छा, पहले हम बात करते हैं सेगमेंट अट्रैक्टिवनेस की। देखिए, जब आपने मार्केट को किसी भी सेगमेंट में, वो उनकी इनकम ग्रुप के हवाले से है, एज ग्रुप के हवाले से है, आपने उनकी साइकोग्राफिक या उनका लाइफस्टाइल या उनके बिहेवियर्स के हवाले से जिस तरह भी मार्केट को जितने भी हिस्सों में डिवाइड किया है, उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपके पास ये इंफॉर्मेशन हो कि नंबर वन, मार्केट का साइज क्या है, यानी नंबर ऑफ कस्टमर्स एक सेगमेंट में कितने हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपने एज आइडेंटिफाई की है कि आपकी जो प्रोडक्ट है वो 18 साल से लेकर 25 साल या 30 साल तक के यंगस्टर्स, बॉयज एंड गर्ल्स इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप ये देखते हैं कि ये पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। सो it means कि आपका सेगमेंट एक लार्ज साइज सेगमेंट है। लाइकवाइज आप इसमें ये देखते हैं कि अगर आप एक पर्टिकुलर सेगमेंट में जाते हैं, उस सेगमेंट की प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, उस सेगमेंट के अंदर कितने कंपेटिटर्स जो हैं इस वक्त वो डील कर रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि आप जिस सेगमेंट को हिट करना चाह रहे हैं वहां पे already head to head competition बहुत ज्यादा हो और आपको वहां पे प्रॉफिटेबिलिटी कम मिले या प्रॉफिट मार्जिन्स वहां पे मार्केट में ओवरऑल कम हो। लाइकवाइज क्या आपका मार्केट साइज में इतना जो सेगमेंट है वो इतनी इतना बड़ा है, मार्केट इतनी बड़ी है कि अगर आप बल्क में प्रोड्यूस करें प्रोडक्ट को तो आप इकोनॉमीज ऑफ स्केल्स को एंजॉय कर सकें। इकोनॉमीज ऑफ स्केल का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जितनी ज्यादा आप प्रोडक्शन करेंगे उतनी पर यूनिट कॉस्ट आपकी कम होती चली जाएगी। कॉस्ट आपकी कम है तो आपके पास ऑप्शन निकल आती है कि आप बेहतर प्रॉफिट मार्जिन रख के अपनी प्रोडक्ट को सेल कर सकें। एंड अगेन उसी सेगमेंट के अंदर कंपटीशन है क्या। सो सेगमेंट को डिवाइड कर लेना, मार्केट को डिवाइड कर लेना काफी नहीं है, उस सेगमेंट की अट्रैक्टिवनेस कि हमने इसी सेगमेंट को टारगेट करना है, उसके लिए again I repeat, size, profitability, economies of scale और कंपटीशन उस सेगमेंट के अंदर, इसको आपने जरूर मेजर करना है, जो कि तय करेगा कि आपका सेगमेंट कितना अट्रैक्टिव है कि आप सिर्फ उसी सेगमेंट को टारगेट करें। फिर आ जाते हैं फर्म्स ऑब्जेक्टिव्स एंड रिसोर्सेज। आपने ये जरूर देखना है कि जिस सेगमेंट को आपने आइडेंटिफाई किया है, आपकी फर्म की, आपके बिजनेस की अपनी रिसोर्सेज और कैपेबिलिटीज हैं क्या, आपके लॉन्ग रन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। नंबर टू, आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या इतनी है कि अगर आप एक बहुत बड़े सेगमेंट में जा रहे हैं और कामयाब हो जाते हैं तो आप जो प्रोडक्ट और सर्विस की डिमांड आ रही है उस डिमांड को आप पूरा कर सकें। आपके पास physical and non physical resources इस वक्त एट हैंड हैं क्या।
तो अगेन सेगमेंट बहुत अट्रैक्टिव है, बट अगेन क्या आपकी फर्म्स कैपेबिलिटीज हैं उस अट्रैक्टिव सेगमेंट को थ्रू your product और सर्विस हिट करने की? ये तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। अब इन दोनों चीज़ों को अगर हम एक साथ मिलाना चाहें तो हम ये कहेंगे कि जब आपने मार्केट को किसी भी एट्रीब्यूट के बेसिस के ऊपर, किसी भी करेक्टरिस्टिक के बेस के ऊपर डिवाइड कर ही लिया है किसी सेगमेंट में, तो अगर आपने टारगेट करना है तो नंबर वन सेगमेंट की अट्रैक्टिवनेस और नंबर टू अपने फर्म की कैपेबिलिटी जो है उसको अपने जहन में आप ज़रूर रखें और तभी किसी एक सेगमेंट को आप टारगेट करें। मार्केट को कितने तरीकों से टारगेट किया जा सकता है, इसकी मल्टीपल स्ट्रैटेजीज हैं और ये भी मल्टीपल स्ट्रैटेजीज फिलिप कॉटलर ने अपनी किताब में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की हैं। हम आपको इसकी ओरिएंटेशन दे देते हैं। For example market targeting strategies क्या हो सकती हैं? Number one, single segment concentration, यानी आप यूं करें कि अगर आपकी प्रोडक्ट या आपकी सर्विस जो है वो किसी एक खास ग्रुप, किसी एक खास सेगमेंट के लिए है, तो आप सिर्फ और सिर्फ उसी सेगमेंट को टारगेट करें। आप अपनी प्रोडक्ट को, अच्छा टारगेट करने का मतलब यह है कि उस सेगमेंट के अंदर जो लोग होंगे उनकी नीड्स और उनकी वांट्स को बहुत अच्छे से समझते हुए प्रोडक्ट और सर्विस को सिर्फ एक पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए ही डिजाइन किया जा रहा है। आपने देखा होगा बहुत सी ऐसी बिजनेसेस हैं जो कि बहुत ही निच मार्केटिंग में डील कर रही होती हैं, बहुत एक छोटा स्पेसिफिक ग्रुप होता है जिस ग्रुप के लिए वो अपने सर्विसेज या अपने प्रोडक्ट्स जो हैं वो डिजाइन कर रही होती हैं। सो, क्या आप इनिशियली मार्केट में आपसे अगर पूछा जाए कि आपकी ये प्रोडक्ट या ये जो सर्विस आप बना के लेकर आए हैं किसको बेचेंगे, तो आपका जवाब ये हो सकता है कि एक ये वाला खास एक सेगमेंट है और फिलहाल आप सिर्फ इसी सेगमेंट को अपनी प्रोडक्ट या अपनी सर्विस बेचना चाहते हैं। सेकंड आपकी टारगेटिंग स्ट्रैटेजी हो सकती है multi segment coverage strategy. Product आपकी एक है लेकिन आप मल्टीपल सेगमेंट्स को ये प्रोडक्ट बेच सकते हैं। यानी मिसाल के तौर पर आपकी जो प्रोडक्ट है वो आपको लगता है कि middle income group, lower income group या एज के अंदर अगर आपने मार्केट को डिवाइड किया है तो आपकी जो एज है let us suppose वो 18 से 25 और 30 से 35 के दरमियान की एज का जो ग्रुप है वो भी डील कर सकता है। या फिर जो लोगों के मुख्तलिफ लाइफस्टाइल्स हैं वो भी, यानी कि किसी का लाइफस्टाइल जो है वो बहुत एडवेंचरस है और किसी का जो लाइफस्टाइल है वो इतना एडवेंचरस नहीं है, they are not looking for the adventure but again willing हो सकते हैं अगर वो कन्विंस हो जाएं, तो आप दोनों तरह के सेगमेंट को अपनी प्रोडक्ट बेच सकते हैं। So multi segment coverage strategy ये है कि प्रोडक्ट आपके पास हो।
और आपने मार्केट को जो दो तीन मुख्तलिफ सेगमेंट्स में डिवाइड किया है तो आप दो तीन सेगमेंट्स को एक साथ टारगेट करें, एक साथ अपनी प्रोडक्ट और सर्विस बेचें। उसके आगे जो टारगेटिंग स्ट्रैटेजी है उसमें प्रोडक्ट स्पेशलाइजेशन भी हो सकती है और मार्केट स्पेशलाइजेशन भी हो सकती है। प्रोडक्ट स्पेशलाइजेशन ये होती है कि आप अपनी प्रोडक्ट को या अपनी मार्केट को हाईली स्पेशलाइज, यानी आपकी जो प्रोडक्ट या आपकी जो मार्केट है उस उसको अच्छे तरीके से आप समझने के बाद उसी एक प्रोडक्ट को मल्टीपल जो सेगमेंट्स हैं उसके अंदर बेच सकते हैं, या फिर आपकी जो मार्केट स्पेशलाइजेशन है, जो आपकी मार्केट है, ज़्यादातर हम इसको बात कर रहे हैं कि अगर आप ग्लोबल या लोकल में जाना चाहें तो ग्लोबल और लोकल के अंदर आप डिपेंड कर सकते हैं कि आप किसको टारगेट करना चाह रहे हैं। ये ज़्यादातर ज्योग्राफिकल हमारी जो सेगमेंटेशन है उससे रिलेटेड है। एक आता है full coverage, full market coverage strategy. ज़्यादातर जो कन्वीनियंस प्रोडक्ट, ऐसे प्रोडक्ट्स जो इस आम सभी इस्तेमाल करते हैं, सब ही इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको हम फुल मार्केट कवरेज में लेके जा सकते हैं, यानी हर तरह के सेगमेंट को हम ऑफर कर सकते हैं। और एक है मल्टीपल सेगमेंट इन्वेजन प्लान, यानी आप शुरू होते हैं एक ख़ास सेगमेंट से और फिर स्टेप बाय स्टेप उसको मल्टीपल सेगमेंट्स में ऑफर करना शुरू कर देते हैं। इसमें कुछ एग्जाम्पल्स आपने अपने इर्द गिर्द देखी होंगी। कुछ ऐसे ब्रांड्स थे जो कि प्रीमियम ब्रांड्स नहीं थे, तो उन्होंने मार्केट को अगर इनकम के हवाले से डिवाइड किया हुआ था तो उन्होंने पहले वो प्रोडक्ट जो है वो मिडिल इनकम ग्रुप को ऑफर की, एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली आने वाले, ख़ास तौर पे वो जो अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, स्लोली एंड ग्रेजुअली उन्होंने उन्होंने आने वाले वक्तों में अपनी एक प्रीमियम ब्रांड लॉन्च किया, बिजनेस को ग्रो किया और वो मिडिल इनकम से अपर इनकम ग्रुप के अंदर भी चले गए slowly and gradually with the passage of time. Likewise कुछ आपने ब्रांड्स देखे होंगे जो कि बहुत प्रीमियम ब्रांड्स थे, सिर्फ उसको हाई इनकम ग्रुप या एलीट ग्रुप जो है वो परचेज कर सकता था उस ब्रांड को। फिर स्लोली एंड ग्रेजुअली वो अपनी प्राइस सेंसिटिव लाइन भी प्रोडक्ट की जो है वो इंट्रोड्यूस करवाते हैं दो तीन साल के बाद, तो स्लोली एंड ग्रेजुअली जो लोअर इनकम या मिडिल इनकम ग्रुप है वो भी उस प्रोडक्ट को या उस ब्रांड को परचेज करने के काबिल हो जाते हैं। So multiple segmentation invasion plan का मतलब ये है कि आप एक सेगमेंट से शुरू होते हैं एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली अपने कंपेटिटर्स के अगेंस्ट आप मल्टीपल सेगमेंट्स को टारगेट करना शुरू कर देते हैं, depending upon again the capability and ability of your firm. Coming back to the point, ये सबसे ज़्यादा अहम सवाल है। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी इंक्यूबेशन सेंटर में अपना बिजनेस प्लान लेके जा रहे हैं, आप वर्चुअल यूनिवर्सिटी में आ रहे हैं और अपना बिजनेस प्लान जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं, या फिर आपने बिजनेस को ग्रो करना चाह रहे हैं और किसी इन्वेस्टर को ढूंढ रहे हैं, सबसे पहला सवाल ही आपसे ये होगा कि आपने अपनी प्रोडक्ट और अपनी सर्विस बेचनी किसको है।
और अगर आपका यही सवाल कंफ्यूज रहा कि आपको बेचनी किसको है, इन अदर वर्ड्स अगर आप ये अच्छे से समझते हैं कि मार्केट कितने हिस्सों में डिवाइडेड है, लेकिन टारगेटिंग स्ट्रैटेजी आपकी क्लियर नहीं है कि आपने सिंगल या आपने मल्टी सेगमेंट या प्रोडक्ट स्पेशलाइजेशन या मार्केट स्पेशलाइजेशन या फिर slowly and gradually multiple segmentation invasion plan की तरफ जाना है, इन अदर वर्ड्स चीज बेचनी किसको है, तो ये कंफ्यूजन जो है वो आपको नुकसान दे सकती है। So let's be very clear as a conclusion कि सेगमेंटेशन के बाद आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि आपकी मार्केट टारगेटिंग स्ट्रेटजी क्या है। इन अदर वर्ड्स किस एक कस्टमर सेगमेंट को आप सर्व करने वाले हैं। See you in the next video.